तो दोस्तों अगर आप भी MYTEAM11 application में फैंटेसी क्रिकेट टीम वगैरह बनाते हैं और आपने MYTEAM11 application में थोड़े बहुत पैसे भी जीत लिए हैं और जब आप जीते हुए पैसे को अपने बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र करने के लिए जाते हैं तो भूल कर भी आपको कन्वर्ट नाउ के ऑप्शन पे क्लिक नहीं करना है। अगर आप क्लिक कर देते हैं तो आपका जो पैसा है वो बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र नहीं होगा। तो पूरा मामला क्या है इस video में मैं आपको बताने वाला हूँ। सो video काफ़ी इन्फॉर्मेटिव होने वाली है अगर आप MYTEAM11 application का यूज़ करते हैं तो। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है विजय और आप देख रहे हैं Techno nawalgarh चैनल। तो अभी से video को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दो। दोस्तों इन दिनों काफ़ी सारे यूज़र का मेरी video के कमेंट में कमेंट करके ये पूछ रहे हैं कि सर हम फैंटेसी टीम बनाने के लिए MYTEAM11 application का यूज़ करते हैं और उसके अंदर हमने पैसे भी जीत लिए हैं, मगर जब हम जीते हुए पैसे को अपने बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र करने के लिए गए तो गलती से वहाँ हमने कन्वर्ट नाउ के ऑप्शन पे क्लिक कर दिया और क्लिक करते ही हमारे जो पैसे हैं वो हमारे बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र नहीं हुए हैं। तो क्यों नहीं हुए हैं, पूरा मामला क्या है, ये जानने के लिए सबसे पहले मैं भी अपने मोबाइल फ़ोन में MYTEAM11 application को ओपन कर लेता हूँ। ओपन करने के बाद में ऊपर ऊपर है वॉलेट का ऑप्शन, जिसके ऊपर मैं क्लिक कर देता हूँ। फिर इसके बाद में नीचे है withdraw मनी का ऑप्शन। अब देखिए जैसे ही हम पैसे को विड्रॉल करने के लिए जाते हैं तो अभी के टाइम पे आपको इस तरह का एक न्यू यूज़र इंटरफेस देखने के लिए मिल जाता है। तो ऊपर ऊपर क्या लिखा हुआ है, convert your winning to deposit, जिसका मतलब हिंदी में ये होता है कि आपने जो भी पैसे जीते हैं उसे आप वापस से डिपॉजिट में कन्वर्ट कर सकते हैं। और कन्वर्ट करने का क्या फ़ायदा है वो भी यहाँ पे आपको दिया गया है, जैसे कि अप टू सिक्स परसेंट का एक्स्ट्रा कैश बोनस मिल जाता है और दूसरा फ़ायदा आपको ये भी मिल जाता है कि आपको तीस परसेंट की टी डी एस सेविंग भी मिल जाती है। मगर ये जो फ़ायदा यहाँ पे आप देख रहे हैं एक तरह से छलावा है, धोखा है। और ये जो नया फीचर ऐड किया गया है अभी धीरे धीरे सभी एप्लीकेशन में इम्प्लीमेंट किया जा रहा है, जिसका दोस्तों फ़ायदा क्या है, हम लोगों को फ़ायदा नहीं है। ये जो एप्लीकेशन है गेमिंग एप्लीकेशन, इनको ये फ़ायदा मिल रहा है कि आपने जो भी पैसे जीते हैं उसे वो ट्रांसफ़र करने नहीं दे रहे हैं। वो चाहते हैं कि आप फिर से विनिंग अमाउंट को डिपॉजिट में कन्वर्ट करें, फिर से खेलें। अब खेलने के बाद में ऐसा तो होता नहीं है कि गेमर जो है वो हर बार ही जीते, कभी कभार आप हार भी जाते होंगे और जब आप हार जाते हैं तो आपका वॉलेट अमाउंट हो जाता है जीरो। तो ये चाहते हैं फिर से आप पैसे ऐड करें। तो दोस्तों यहाँ पे जब भी आपको ऐसा फीचर देखने के लिए मिले सो मेक श्योर पहले आपको इसे पूरा पढ़ना है, जल्दी जल्दी से विड्रॉल नहीं करना है कि आंख बंद करके चले गए विड्रॉल करने के लिए और कन्वर्ट नाउ के ऑप्शन पे क्लिक कर दिया। अब जैसे ही आप कन्वर्ट नाउ के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपका जीता हुआ पैसा वापस से डिपॉजिट हो जाएगा, जिसे आप विड्रॉल नहीं कर सकते हैं। विड्रॉल करने के लिए आपको डिपॉजिट अमाउंट से खेलना होगा, खेलने के बाद में वो होगा विनिंग अमाउंट में कन्वर्ट, और जो विनिंग अमाउंट है उसे ही आप बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे जब भी आपको ऐसा ऑप्शन मिले तो कन्वर्ट नाउ का ऑप्शन है, इसे तो आप भूल ही जाइए, रिजेक्ट कर दीजिए, इसके ऊपर आपको ध्यान नहीं देना है। नीचे आपको एक ऑप्शन और मिल जाएगा, स्टिल वांट टू withdraw का ऑप्शन, जिसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। अब क्लिक करने के बाद में सिंपली यहाँ पे आपको अपना अमाउंट को एंटर करना है जितना भी आप विड्रॉल करना चाहते हैं, और सक्सेसफुली आप अपने अमाउंट को बैंक अकाउंट में विड्रॉल कर सकेंगे। तो यही कारण है दोस्तों, बहुत सारे लोग जो कि विड्रॉल करने के लिए जाते हैं जल्दी जल्दी में और कन्वर्ट नाउ के ऑप्शन पे क्लिक कर देते हैं, और क्लिक करते ही दोस्तों होता क्या है, उनका जो विनिंग अमाउंट है वो डिपॉजिट में कन्वर्ट हो जाता है, जिससे कि वो अपने विनिंग अमाउंट को विड्रॉल नहीं कर पाते हैं। सो मेक श्योर अगर आप पैसा निकालना चाहते हैं अपने बैंक अकाउंट में तो नीचे आपको स्टिल वांट टू withdraw का ऑप्शन मिलेगा, जिसके ऊपर आपको क्लिक करना होगा और क्लिक करने के बाद में आप अपने पैसे को ईजिली बैंक अकाउंट में ट्रांसफर कर पाएंगे। तो दोस्तों ये थी जानकारी जो कि मैंने आप लोगों के साथ में इस video में शेयर किया है। आशा करता हूँ video आपको पसंद आई होगी। अगर video अच्छी लगी है video पर लाइक कर दीजिएगा, दोस्तों के साथ में शेयर कर दीजिएगा, और अगर आपको MYTEAM11 application या फिर किसी भी फैंटेसी क्रिकेट एप्लीकेशन के रिगार्डिंग कहीं कोई दिक्कत आती है, कुछ पूछना है, तो नीचे है कमेंट का ऑप्शन, कमेंट करके आप मुझसे पूछ सकते हैं, मैं रिप्लाई ज़रूर करूंगा। मगर साथ ही अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो भैया सभी से रिक्वेस्ट है चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल नोटिफिकेशन को भी ऑल पर सेट कर लीजिए। ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस मैं आपके लिए ही बनाता हूँ।